अब हम विंडोज सर्वर को लॉन्च करके देखेंगे। लाइनक्स सर्वर को हमने पहले ही लॉन्च करके देख लिया है, तो देखते हैं कि क्या स्टेप हैं। तो हमारे केस में हम अपने EC2 जो इंस्टांसेस हैं उसके dashboard पे चले जाते हैं। तो ये लाइनक्स वाला रन कर रहा है। तो हम चाहते हैं कि जि-, जिस जोन पे ये लाइनक्स वाला चल रहा है तो वही उसी जोन पे हमारा क्या है ये जो है विंडो वाला इंस्टांस वो चले। तो हमारा जो अवेलेबिलिटी जोन है U S east two C है। ये हम पर्पजफुली कर रहे हैं क्योंकि बाद में हमने एक स्टोरेज वाला कंसेप्ट यूज़ करेंगे, तो उसमें हमारे देखेंगे कि जो और एडिशनल स्टोरेज ऐड करनी है तो वो कैसे करनी है। तो उसके लिए हमें जो दोनों इंस्टांस कहाँ चलने चाहिए, हमारे एक ही अवेलेबिलिटी जोन में होने चाहिए। तो हम जो दूसरे वाला इंस्टांस है उसको जब लॉन्च करेंगे तो U S east two C select कर लेंगे। तो हमारे पास अगेन मेथड क्या है कि आपने Launch Instance, तो अब हमारे पास वही हम, हम पुराने वाला एक्सपीरियंस अभी कंसोल यूज़ कर रहे हैं, बाद में नए वाला भी देखेंगे इस्तेमाल करके। तो हमारे पास वही ए एम आईज है, हमने इसको बहुत प्रॉपरली ढंग से डिस्कस कर लिया। अब हम एक विंडो 2016 सर्वर को लॉन्च करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि वो फ्री टायर में भी हो। तो यहाँ पे हमारे पास एक माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सर्वर 2016 बेस वाला है, हमने कंटेनर्स वगैरह वाला यूज़ नहीं करना है, तो इसको हम क्या कर लेते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम जो इंस्टांस टाइप है वो टी टू माइक्रो ही यूज़ करेंगे, फ्री टायर एलिजिबल है। तो यहाँ पे हमने कॉन्फ़िगर डिटेल, तो हमने वन ही लॉन्च करना है। तो यहाँ पे पहले हमने subnet की प्रेफरेंस नहीं दी थी, अब हम यहाँ पे बता देते हैं कि हमें टू सी में चाहिए, U S east two C, क्योंकि हमारा पहला भी एक इंस्टांस वहाँ पे चल रहा है। तो यहाँ पे हमने कुछ नहीं करना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब नेक्स्ट कर देते हैं ऐड स्टोरेज। तो बाय डिफ़ॉल्ट वो थर्टी जी बी ले रहा है, तो हम इसको चेंज नहीं कर रहे हैं, थर्टी जी बी ही रहने देते हैं। टैग, तो यहाँ पे हम एक इसको नाम दे देते हैं कि ये हमारा जो नेम है यो ये है हमारा विंडोज़ का, हम यहाँ पे वेब सर्वर लॉन्च करके देखेंगे। तो इसको एक हमने नाम दे दिया विंडोज़ वेब सर्वर। तो और भी टैग ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे configure security group mean firewall को कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं, क्या एग्जिस्टिंग यूज़ करना चाहते हो। अब हमारे पास दो एग्जिस्टिंग, एक पहले डिफ़ॉल्ट था, एक हमने लाइनक्स के टाइम क्रिएट किया था। नहीं, हम यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, एक नया ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं, विंडोज़ Security Group लिख देते हैं।
तो यहाँ पे हम जो करेंगे अलाउ RDP, क्योंकि यहाँ पे हमें प्रोटोकॉल जो चाहिए होगा RDP, और हमने एक वेब सर्वर इम्प्लीमेंट करना है, तो हमने यहाँ पे हम करेंगे allow RDP and web traffic. तो हमारे पास यहाँ पे उसने पहले ही RDP पोर्ट को ओपन कर दिया। तो हमारे केस में ऐड रूल हम एक एच टी टी पी को कर देते हैं, एक एच टी टी पी एस को भी कर देते हैं। तो अब हमने क्या करना है, रिव्यू एंड लॉन्च। तो सब कुछ ठीक है, तो हमने लॉन्च कर देना है। की हमारे पास ओयू की है, तो एक्नॉलेज। तो ये हमारा सेकंड इंस्टेंस भी आपने देखा होगा, हार्डली हमें कुछ, अ, अ, कुछ सेकंड्स ही लगे हैं, हम जहाँ हम कहेंगे कि एक दो मिनट ही लगे हैं इसको हमें लॉन्च करते टाइम। तो उसके बाद हमने व्यू इंस्टेंसेस पे आ जाना है। तो आप देखोगे कि यहाँ पे ये लाइनक्स वाला चल रहा है, यहाँ पे विंडोज़ वाला चल रहा है। तो अभी रनिंग है, कुछ इनिशियलाइज कर रहा है। तो यहाँ पे ये जो हमारा अवेलेबिलिटी जोन भी है टू सी, तो इसका भी एक पब्लिक एड्रेस है। तो यहाँ का cloud का एक एडवांटेज ये है कि आपको जो है पब्लिक एड्रेसेस भी मिल जाते हैं। अगर हम फिजिकल सर्वर्स इम्प्लीमेंट करते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, रियल आई पी जब हम पब्लिक एड्रेसेस को परचेज करना पड़ता है। तो यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स के लिए आपको अवेलेबल है। बट यहाँ पे एक दिक्कत है कि हमें विंडोज़ को जो सिस्टम है उसको असेस करने के लिए एक पासवर्ड चाहिए चाहिए। लाइनक्स में तो हम सिंपल प्राइवेट की से पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन से हम क्या कर लेते थे, असेस कर लेते थे, पासवर्ड की ज़रूरत नहीं थी। पर विंडोज सिस्टम्स में जो मेन यूज़र होता है वो एडमिनिस्ट्रेटर होता है, उसका हमें पासवर्ड चाहिए। तो भाई ये मशीन कौन लॉन्च कर रहा है, ये aws पे लॉन्च की है, तो हमें इसका पासवर्ड नहीं पता। तो हमें कैसे पता करना पड़ेगा, हम फिर कहाँ जाएंगे, कनेक्ट पे जाएंगे। कनेक्ट करके हमारे पास क्या है, RDP क्लाइंट है। तो हम यहाँ पे जो एक फाइल है वो RDP क्लाइंट वाली, तो ये आपको क्या बता रहा है कि connect using RDP client, yes हम कनेक्ट करना चाहते हैं। तो हमारे पास वो एक फ़ाइल दे देगा जिसको जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास RDP सॉफ्टवेयर एक्टिवेट हो जाएगा। तो हम उसको यूज़ करके क्या कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे यूज़र नेम क्या कर रहा है, बता रहा है वो एडमिनिस्ट्रेटर है, तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम डेस्कटॉप जहाँ पे भी हमारा डाटा पड़ा हुआ है, हमारे पास जो डाटा है वो एच डाटा फोल्डर में है।
तो यहाँ पे हम इसको हमने डाउनलोड कर दिया। तो ये हमने डाउनलोड कर लिया। तो उसके बाद हमने इसको असेस करके देखना है। पर सबसे पहले हमें क्या चाहिए, उसका एक पासवर्ड चाहिए। तो पासवर्ड कैसे हमें चाहिए, तो हम देखते हैं गेट पासवर्ड। अभी वो क्या कर रहा है, पासवर्ड नहीं अवेलेबल, प्लीज़ वेट, कितने पाँच चार मिनट आपको वेट करने को बोल रहा है, फिर उसके बाद हम उसको असेस कर सकते हैं। मीनवाइल हम क्या है कि जो ये सॉफ्टवेयर है इसको ओपन कर लेते हैं। तो Remote Desktop कनेक्शन जो सॉफ्टवेयर है उसको हम कनेक्ट उसको एक्टिवेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं। तो ये जब हमने डाउनलोड किया तो इसके अंदर अपने आप ही उसने जो आपका पब्लिक DNS है वो हमें उसने दे दिया है। तो हमने जब अब बस सिर्फ पासवर्ड भरना है। हम RDP क्लाइंट क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा था कि पहले भी डिस्कस किया था कि अगर हमारे पास विंडोज सिस्टम रन कर रहा है cloud पे और क्लाइंट साइड हमारे पास चाहे विंडोज सिस्टम है चाहे लाइनक्स सिस्टम है, हमको प्रोटोकॉल जो यूज़ करना पड़ेगा वो कौन सा करना पड़ेगा, RDP करना पड़ेगा। तब हम किस चीज़ की ज़रूरत है, हमें पासवर्ड की ज़रूरत है। तो फिर हम वापस आते हैं कि यहाँ कैसे हमने उसको पास, फिर हम देखते हैं कि EC2, तो यहाँ पे हमारे पास जो इंस्टेंसेस रनिंग है हमने विंडो वाला चूज़ कर लेना है। विंडोज़ में हमने फिर क्या करना है, कनेक्ट वाला कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद हमने क्या करना है, RDP पे। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पासवर्ड। तो हमारे पास और देखते हैं क्या कोई और मेथड है जिससे हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके तो एक्शन, एक्शन में भी हमारे पास इंस्टांस, तो यहाँ से करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे फिर वापस आते हैं RDP क्लाइंट, क्योंकि हमें तीन चार मिनट वेट भी करना पड़ेगा। गेट पासवर्ड थोड़ी देर बाद एक्टिवेट हो जाता है, क्योंकि वो इंस्टॉल होते थोड़ा सा जो एक्टिवेट होते मशीन टाइम लगता है, तो उसको पासवर्ड जनरेट होते टाइम लगता है। बट ध्यान रखना, पासवर्ड जो आपका होगा वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में होगा। तो वो आपको क्या कर रहा है, to decrypt the password you will need your key pair for the instance. तो हमारे पास ये की पेयर है, तो हम ब्राउज करते हैं, जहाँ हम कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। ब्राउज, हमारी जो की है वो कहाँ पे पड़ी हुई है, एच डाटा ओ की। तो ये हमारा की होगी, तो हमने कह दिया डिक्रिप्ट पासवर्ड। तो ये हमारे पास एक पासवर्ड आ गया, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और जो हमारा यहाँ पे टर्मिनल है वहाँ पे क्या कर देते हैं हम, यहाँ पे ओके।
तो अब ये हमारा जो है विंडो इंस्टेंस लॉन्च हो गया। यस हम कर देते हैं। तो ये हम देखेंगे कि विंडो जो चल रही है हमारी वो cloud के अंदर चल रही है, तो हम उसको असेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो लाइनक्स इंस्टेंस को अपने पुट्टी या एस के थ्रू, जो विंडो इंस्टेंस है उसको RDP के थ्रू। तो अगर हम देखेंगे केयरफुली तो ये हमारा अभी विंडो को ओपन हो रहा है। तो ये आपका थोड़ा सा एक्टिवेट होते हुए टाइम रहेगा एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र की तरह। अगर हमने इसको टर्मिनेट करना होगा, मीन ये सेशन को क्लोज करना होगा तो यहाँ से कर देंगे। तो ये एक्टिवेट कर रहा है चीज़ें। उसके बाद से हमारे पास एक मेनू आ जाएगा और यहाँ पे भी हम क्या करके देखेंगे, बाद में एक वेब सर्वर इम्प्लीमेंट करके देखेंगे कि कैसे है, जस्ट यूज़ करने के लिए। एज सच आप कुछ भी आप यहाँ पे एप्लीकेशन कुछ भी डिप्लॉय कर सकते हो क्योंकि आपके पास वेब सर्वर है। आई मीन आपके पास विंडोज़ का इंस्टांस हो गया। आप जो नॉर्मल जब आपके पास विंडोज़ सर्वर होता है, जो भी सर्वर्स आपने इम्प्लीमेंट करने हैं आप यहाँ पे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे हम ये नेटवर्किंग के बारे में कह रहा है। तो उसके बाद आप इसको ओपन करके भी देख सकते हो। इसको हम जब हम स्टोरेज के बारे में डिस्कस करेंगे तब भी यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम माई डिस्क पे आए तो वो आपको ऑलमोस्ट थर्टी जी बी दिखा रहा है क्योंकि हमने प्रोविज़न करते टाइम ये दिया था। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सर्वर मैनेजर होता है हमारे पास। सर्वर मैनेजर को यूज़ करके आप क्या कर सकते हो, सर्वर्स वगैरह इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो हम उसको देखेंगे कि सर्वर्स वगैरह वेब सर्वर को कैसे करके देना है, ताकि थोड़ा सा यूजेस पता लग जाए कि, कि वेबसाइट्स वगैरह बनाना, ये बनाना, चाहे वो विंडोज़ सर्वर हो चाहे लाइनक्स हो, बहुत आसान है। cloud के अंदर जो रिसोर्सेज को यूज़ करना वो बहुत आसान है। तो यहाँ पे अभी वो एक्टिवेट हो रहा है, तो हम देखेंगे कि कैसे वेब सर्वर को लॉन्च करना है। तो अगर इसको मिनिमाइज करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये हमारे पास वापस डिटेल आ गई। तो RDP क्लाइंट से हमने लाइन जो विंडो सिस्टम है उसको असेस कर दिया।